Mona lisa, ये नाम सुनते ही आपके माइंड में एक खूबसूरत सी पेंटिंग आती होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि ये इतना फेमस क्यों हुआ कि आज के डेट में ये पेंटिंग एक प्राइसलेस पेंटिंग बन चुका है, यानी जिसका प्राइस नहीं लगाया जा सकता, और इसे बुलेट प्रूफ ग्लास के अंदर रखा जाता है। एक्चुअली में लियोनार्डो दा विंची ने इस पेंटिंग को 1503 से 1507 के बीच बनाया था, लेकिन उस टाइम ये पेंटिंग उतना फेमस नहीं था। लेकिन 21 अगस्त 1911 में इस पेंटिंग को चुरा लिया जाता है और इसका सबसे बड़ा सस्पेक्ट pablo picasso को बताया जाता है, जिसके बाद ये painting most visited, most written about और मोस्ट टॉक्ड अबाउट बन गया, क्योंकि लोगों के मन में सिर्फ एक ही सवाल आता था कि इतना बड़ा पेंटर इस पेंटिंग को कैसे चुरा सकता है। लेकिन कुछ टाइम बाद इन्वेस्टिगेशन करने के बाद एक इटालियन म्यूजियम आर्टिस्ट का नाम आया। बात तो यहाँ बिगड़ गई कि अट्ठारह सौ बावन में एक पेंटर लुक मोस्पेरो ने सुसाइड कर लिया, ये कहकर कि for the year I have grappled desperately with her smile, I prefer to die. इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब।